Hello friends, welcome back to our channel. तो आज मैं आपके साथ यहाँ पर एक ब्लाउज डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हैं ये डिज़ाइन है जो कि मुझे ब्लाउज यहाँ पर बनाना है। तो यहाँ पर मैं आपको इस ब्लाउज की cutting stitching शेयर करूँगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे फैब्रिक लिया है टाफ्टा सिल्क और यहाँ पे मैंने लाइनिंग के लिए फैब्रिक लिया है कॉटन का। तो और इसको डेकोरेट करने के लिए हम यहाँ पे इस तरह का डिज़ाइन का गोल्डन लेस ले लेंगे। आप अपनी मर्ज़ी से किसी भी लेस ले ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ये गोल्डन लेस लिया हुआ है। उसके बाद चलिए cutting करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लाइनिंग फैब्रिक को वन फोल्ड फोर फोल्ड में करा है। ये हमारा हाफ मीटर से थोड़ा सा एक्स्ट्रा यानी सिक्सटी सेंटीमीटर के आसपास लाइनिंग थी। उसके बाद हम यहाँ पे मार्क करेंगे। यहाँ कंधा ले रही हूँ मैं साढ़े पाँच इंच और आर्म होल ले रही हूँ साढ़े छः इंच। इस तरीके से मैं यहाँ पे पहले मुड्ढे का निशान लगा लूँगी। फिटिंग के अकॉर्डिंग ये छत्तीस नंबर का है तो मैंने यहाँ पे नाइन इंच पर फिटिंग लगाया है। दो इंच एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हुए मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर लूँगी। तो इसको अब हम पहले आर्म होल की गोलाई बना लेते हैं। आर्म होल की गोलाई हमने बना लिया, अब हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ पर जो भी आपकी फिटिंग है, आप एक्स्ट्रा यहाँ पर मार्जिन हमको लेना होता है। ब्लाउज में एक्स्ट्रा मार्जिन रहता है तो काफ़ी सही रहता है, क्योंकि कभी भी लूज टाइट करना हो तो हमें दिक्कत नहीं होती है। उसके बाद हमने यहाँ पे शोल्डर्स को अलग कर देना है। ये देखिए, अब हम पहले बैक पार्ट को कट कर लेंगे। तो बैक पार्ट के लिए मैं यहाँ पे ढाई इंच पर ले रही हूँ निशान। उसके बाद मैं यहाँ पे गहराई आप अपनी मर्ज़ी से चार पाँच छः जितना इंच गहराई चाहे ले सकते हैं। तो मैं यहाँ पर जो है छः इंच की गहराई पर निशान लगाऊंगी। आप अपनी मर्ज़ी से जितना डीप चाहें उतना डीप ले सकते हैं। तो यहाँ छः इंच की गहराई पे मैं यहाँ निशान लगा के कट कर लेती हूँ। तो आप इसको केयरफुली जो है कट कर लीजिए। ये हमारा बैक पार्ट बन गया। अब हम जो है फ्रंट पार्ट की cutting कर लेंगे। तो ये जो हमने फ्रंट पार्ट लिया है, इसमें हम पहले आर्म होल की छटाई का निशान लगा लेते हैं, जो कि हम यहाँ पर एक इंच से थोड़ा सा कम यानी पौना इंच के आसपास हम छटाई का निशान लगाते हैं। ढाई इंच पर गला ले रही हूँ और डीपनेस क्योंकि यहाँ पे मुझे चाहिए सात इंच, तो मैं पहले सात इंच पर निशान लगा लेती हूँ। आप चाहें तो नॉर्मल वी शेप दे सकते हैं, जैसे मैं यहाँ दे रही हूँ। मुझे यहाँ पे थोड़ा सा ब्रॉड चाहिए क्योंकि मैं यहाँ पे पूरा कट कर रही हूँ, इसलिए मैं यहाँ पे थोड़ा सा जो है ब्रॉड नेक दे करके इस तरीके से आपको जो है देखिए ब्रॉड देना है। हल्का सा आधा इंच एक्स्ट्रा और लेते हुए आपको वी शेप को कट करना है और यहाँ से सीधा आपको कट कर देना है। इस तरीके से निशान लगा के ऐसे आपको कट कर लेना है।
तो ये हमारा जो है गला कट गया फ्रंट का। फ्रंट के हमारे दो पीस में हो गए पल्ले और यहाँ से हमने जो है आर्म होल की छटाई भी कर ली। तो ये दोनों हमारा cutting हो गया फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट। अब हम इसमें प्रिंसेस कट की cutting करेंगे जो हमारे फ्रंट पार्ट है इसमें। तो उसके लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ चार इंच। ये देखिए यहाँ पर जो हमने कट कर दिया है तो हाफ इंच हमारा नेक की साइड से सिलाई में जाएगा। तो मैं यहाँ चार इंच पर निशान लगाऊंगी प्रिंसेस कट बनाने के लिए। चार इंच पे निशान लगा के ऊपर से आपको ग्यारह इंच पर मार्क कर देना है। ये मार्क हम करते हैं कि यहाँ पर जो है हमारा कट का जो कर्व होता है प्रिंसेस कट का वो आएगा। उस तरीके से हमने यहाँ निशान लगाया। एक इंच की मैं यहाँ पर गहराई दे रही हूँ। तो अब ये हमारा निशान लग गया है। अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने इसको कट करके अलग कर लेना है, गहराई को भी कट कर लेना है। फ्रेंड्स, ये गहराई डिपेंड करता है कि आपका ब्रेस्ट का उभार कितना है उस पर। तो 36 का है और ये लड़की का है तो उसमें ज़्यादा उभार की ज़रूरत नहीं थी। यहाँ पर देखिए जो हमारा फैब्रिक था उसको हमने डबल फोल्ड में इस तरीके से फोल्ड करके बिछा लिया है। वन साइड में बंद रखते हुए यहाँ पे हम अपने पल्लों को सेट कर लेंगे। जो भी पल्ला हमारा जहाँ एडजस्ट होता है उसको इस तरीके से सेट कर लेंगे कि हमारा कम से कम फैब्रिक में भी जो है ब्लाउज अच्छा सा निकल जाए। तो यहाँ देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको तीनों पार्ट को सेट कर लेती हूँ। ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। ये सेट करते समय ध्यान देना है आपको कि जो खुला हुआ हिस्सा है वो खुले की तरफ रहे और बंद हिस्सा बंद की तरफ रहे। अब हमको इसे कट कर लेना है। तो यहाँ देखिए यहाँ पे हमने पीसेस को कट कर लिया है अलग-अलग, बैक पार्ट को और फ्रंट पार्ट के दोनों ही प्रिंसेस कट वाले पार्ट को कट कर लिया है। अब जो हमारा बचा हुआ फैब्रिक है इसमें हमको जो है फ्लेयर कट कर लेना है। तो फ्लेयर कट करने के लिए मैंने एज it is fabric को रखा है डबल फोल्ड में और उसके बाद आपको ये cutting करके सीधा कर देना है। यहाँ पे लेंथ ले रही हूँ मैं फ्लेयर के लिए पंद्रह इंच। टोटल तैयार लेंथ जो है हमको वो चाहिए अट्ठाईस या सत्ताईस इंच के आसपास। तो बॉडी मैंने पंद्रह इंच की कट की थी और ये हम फ्लेयर भी कट कर रहे हैं पंद्रह इंच की। तो यहाँ पे देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो हमारी जो घेर है वो इक्कीस इंच है, यानी बयालीस इंच का हमारा अर्ज आ रहा है इस कपड़े का। तो यहाँ पे हमने एक घेर कट कर लिया और यहाँ पे हम दूसरा घेर भी इसी तरीके से कट कर लेंगे। ये दोनों घेर हमको कट कर लेना है एक बराबर करते हुए। अगर आपके पास ज़्यादा लंबा फैब्रिक है तो उसमें एक ही फ्लेयर में आपका निकल जाएगा, बट मैं थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेयर दे रही हूँ इसलिए मैंने इसको डबल कट करा है। ये देखिए अब इन दोनों को जोड़ करके हम एक ही बना लेंगे और उसके बाद से इसका हम फ्लेयर दे देंगे।
तो ये हमारा जो है घेरा कट गया। अब जो बचा हुआ फैब्रिक है इसे हमें चार फोल्ड करना है, हमको स्लीव्स निकालनी है इसलिए। तो चार फोल्ड करके चौड़ाई जितनी आपको चाहिए उतना ले लीजिए। तो यहाँ पे मैं चौड़ाई ले रही हूँ, वो ले रही हूँ नौ इंच, लेंथ ले रही हूँ मैं दस इंच तैयार चाहिए तो ग्यारह इंच। एक्स्ट्रा ये जो आपका निकल रहा है धागे उसको आपको कट कर दीजिए। अब हमें इसको जो है लेंथ के हिसाब से यहाँ पे ये जो हमारी लेंथ है इसके हिसाब से यहाँ पे हमको जो है माइनस करना है तीन इंच। तीन इंच गहराई देते हुए आर्म होल का ये आपको स्लीव्स का निशान लगा देना है। मोहरी यहाँ पर ले रही हूँ मैं साढ़े छः इंच। तो इस तरीके से आपको है जो मोहरी की फिटिंग होती है उससे आपको मार्जिन एक डेढ़ इंच दो इंच आपको मार्जिन लेते हुए कट कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने स्लीव्स की cutting कर दी। अब हम इसमें छटाई का भी निशान लगा देंगे। छटाई का निशान हम ऐसे लगाते हैं कि जो भी हमने मार्जिन रखा है पहले आप सेंटर में निशान लगा लीजिए और जो भी मार्जिन है उसके बीच में आपको इस तरीके से हल्का सा गहराई देते हुए जो है छटाई कर लेनी है। ज़्यादा पतली लड़कियां हों तो उनमें ज़्यादा छटाई करने की ज़रूरत नहीं होती है, जो लोग बहुत हेल्दी होते हैं उनमें छटाई की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पे अब देखिए हम इसकी stitching स्टार्ट करते हैं। तो stitching स्टार्ट करने के लिए हमें इसकी किनारी पर लेस लगा देनी है, वो हमको एक साइड लगानी है। तो दोनों घेरों को पहले हम जोड़ के अटैच कर देंगे और ये लेस हमको इसके घेरे पे लगा देना है। एक तरफ से आपको इस तरीके से लगा देना है। तो यहाँ पे देखिए इसको जो है दोनों घेरों को जोड़ करके हमको तीन साइड लेस लगानी है। ये देखिए मैंने यहाँ पे लगा दिया किस तरीके से। जोड़ने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ देखिए इस किनारे से आपको लेस लगाना है, एक कोने से ऐसे इधर से आपको लेस लगाते जाना है और आपको ये देखिए यहाँ पे हमारा लेस का एंड हो गया। तो इस तरीके से हमने फ्लेयर तैयार कर दिया जो कि हमारे फ्रॉक में या ब्लाउज में इस तरीके से आएगा। अब प्रिंसेस कट जो हमने कट किया था उसका नेक सिल करके हमको पलट देना है। तो पलटने के बाद ये कैसा दिखता है ये दिखाती हूँ। ये देखिए हमने नेक सिल कर पलट दिया। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे, वो हम करेंगे लेस से। ये जो लेस हमने लगाई थी उसी लेस को हम जो है इसकी नेकलाइन पर भी लगा देंगे। इस तरीके से हमें दोनों साइड नेकलाइन पे इस लेस को लगा देना है। तो लगने के बाद ये ऐसे हो रहा है तैयार। और उसके बाद हमने जो प्रिंसेस कट किया था उसको भी हमें दोनों साइड से इसे सिलाई लगा के जोड़ देना है केयरफुली, ताकि किसी तरह की सलवट ना आए। इसमें मैं कप नहीं लगा रही हूँ, विदाउट कप है ये, क्योंकि बहुत ज़्यादा डीप नेक नहीं है। बैक पार्ट को हमें इस तरीके से लाइनिंग को ऊपर रखना है और उसके बाद नेक पर सिलाई लगा के इसे भी पलट देना है। और बैक साइड में हमको दो प्लेट्स लगानी है जो कि हम लगाते हैं कंधे के ठीक बीचों बीच, नीचे की तरफ पाँच इंच, पाँच या साढ़े पाँच इंच आप लगा सकते हैं।
तो यहाँ देखिए, यहाँ पे मैं दोनों प्लेट का निशान लगा देती हूँ, जो कि अब तैयार कर लेंगे। ये हमारा फ्रंट पार्ट भी हमने स्टिच कर लिया है और ये हमारा बैक पार्ट है, ये भी हमने स्टिच कर लिया। नेक लाइन पे हमने सिलाई लगा दी, सिलाई लगा के हमने सेट कर दिया। प्लेट्स भी हमने नीचे साइड में देखिए जो हमने निशान लगाया था वो हमने स्टिच कर लिया। तो ये हमारा तैयार हो गया। अब हमें इसके दोनों शोल्डर्स को अटैच करना है। इस तरीके से दोनों कंधे आपको सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद ये हमारा कुछ इस तरीके का आएगा। अब हमें इसमें फिटिंग लगाना है, तो फिटिंग लगाने के टाइम आपको ये ध्यान देना है, ये दोनों पोर्शन आपको जो है इस तरीके से पास में रखना है। उसके बाद आप पिन की हेल्प से चाहें तो दोनों साइड से कपड़े को अटैच कर लीजिए। उसके बाद आप इस पर प्रॉपर फिटिंग का निशान लगाएंगे। फिटिंग का निशान हम इस तरीके से लगाते हैं, जो हमारा सीना होता है उसका आधा करके आपको दोनों साइड पे निशान लगा लेनी है। तो यहाँ पे जो सीना है वो मेरा छत्तीस इंच है, तो मैं यहाँ पे अट्ठारह इंच पर निशान लगा रही हूँ। नीचे हमारा कमर अट्ठाईस है, तो मैं यहाँ चौदह इंच पर निशान लगा रही हूँ। तो इस तरीके से जो है हमें यहाँ पे निशान लगाना है और निशान लगा के सिलाई लगा देनी है। अब हम इस पर सिलाई लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ मैंने सिलाई लगा ली है साइडों में और एक्स्ट्रा फैब्रिक को भी फोल्ड करके सिलाई लगा दिया है। अब हम इसको सीधा करके दिखाते हैं। सीधा करने के बाद ये कुछ इस तरीके से आएगा। अब आपको इसमें फ्लेयर अटैच करना है, तो इसे आप इस तरीके से खोल के सीधा बिछा देंगे और जो हमने फ्लेयर पहले ही लेस लगा के तैयार किया हुआ था उसको हमें अटैच करना है। तो यहाँ हमने ब्लाउज को उल्टा रखना है और लेस वाले इसको भी हमको उल्टा रखना है। और अब हमको इसको जो है इस तरीके से चुन्नटे देते हुए, बारीक चुन्नटे, अगर आप चाहें तो बारीक दे सकते हैं। यहाँ पर चुन्नट का आप जो है ये सेंटर में आपको इसको लगाना है, इसलिए आप ध्यान दीजिएगा। चुन्नट आप चाहें तो चौड़े या पतले दे सकते हैं। ये ध्यान देना है आपको। देखिए इस तरीके से जो मैं लगा रही हूँ छोटे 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 प्लेट्स, और एक किनारे से दूसरे किनारे तक आपकी जो है लेस आ जाएगी। बिल्कुल बराबर करके जो है आपको लगा देना है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर जो है मैंने इसको लगा के तैयार किया है, इस तरह का लुक आ रहा है, आप देख सकते हैं बहुत ही प्यारा लुक आ रहा है। और उसके बाद जो है हमारा ये जो फ्लेयर लगने के बाद अब हम इसमें जो है पट्टी लगाएंगे। तो ये देखिए हमने जो है छोटे छोटे प्लेट्स दिए हैं ताकि इसका जो है लुक अच्छा आए। अब जहाँ पे हमने ज्वाइंट दिया है वहाँ पे भी हम लेस लगा देंगे ताकि थोड़ा सा ये हाईलाइट हो जाएगा और भी। और यहाँ पे एक पट्टी लगाएंगे हम, वो देखिए किस तरीके से हुकाई के लिए। तो हमको लेना है चार इंच चौड़ी पट्टी।
यहाँ पर देखिए ये हमने लिया है चार इंच चौड़ी पट्टी। इसको आपको करना है डबल डबल करके आपको सिलाई लगा के इसको किनारे को बंद कर देना है। उसके बाद आपको इसे किसी भी एक पल्ले पे आप लगा सकते हैं। अगर आपको हुक लगाना है तो आप जो है लेफ़्ट साइड के पल्ले पे आपको इसे इस तरीके से लगा के और नेक आपको सात इंच रखनी है तो सात इंच के बाद आपको इसको लगाना है और जहाँ से आपने फ्लेयर लगाया है वहाँ तक इस तरीके से लगाना है और सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पे ये जो है हमारा तैयार हो जाएगा। अब स्लीव्स लगाते हैं। स्लीव्स को हमने अपोजिट इस तरीके से फोल्ड करना है और दोनों किनारियों पे हमको लेस लगा देनी है। लेस लगा के हम पहले स्लीव्स को तैयार कर लेंगे। स्लीव्स तैयार करने के बाद आपको जो है स्लीव्स को इस तरीके से उल्टा फोल्ड करके और निशान लगा लेनी है फिटिंग की। मोहरी का आधा इंच जो होगा आपका वो यहाँ पे आप लगा लेंगे। तो यहाँ मैं पाँच इंच पर निशान लगा रही हूँ और उसके बाद जो है आपको इसको नापना है। तो ये देखिए इस तरह से शोल्डर से शोल्डर जो आपको मैच करना है, ये छाटा हुआ आपके आगे आएगा। यहाँ इस तरीके से आपको आपको शोल्डर से शोल्डर मैच करते हुए आर्म होल नाप करके निशान लगा के और सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगने के बाद हमारे ये दोनों स्लीव्स तैयार हो गए हैं। अब हमको इसको इस तरीके से सेट करना है। हमारे दोनों छटाई वाला पोर्शन आगे आना चाहिए और उसके बाद हमको इसे एक सिलाई से दूसरी सिलाई को पकड़ते हुए गोलाई में निशान लगा देना है तो हमारा ये ब्लाउज़ तैयार हो जाएगा। यहाँ पर देखिए हमारा फाइनल लुक रेडी हो गया है। I hope friends आपको ये ब्लाउज़ डिज़ाइन समझ आया होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। और भी अगर आपको किसी तरह के डिज़ाइन की वीडियो चाहिए तो आप मुझे डायरेक्टली जो है कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और वीडियो का लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।